गया के मुफसिल थाना छेतर के बूढ़ी गाउं में एक महिला फरार हो गई वादो बच्चों की मा भी है वही महिला बीते छे दिनों से लापता चल रही है पती अपने चचेरे भाईयों पर सक चताते हुए मुफसिल थाने में केस दर्च करवाया है आपको बता दे कि महिला के पती और बच्चे सो रहे थे तब वह आधी रात को अपने घर से फरार हो गई इस बात की भनक उसके पती को महिला के भागने के बाद सुबा के समय लगी थी वहां कहां गई है इस बात की जानकरी ना तो उसका पती लगा सका है और ना ही पुलिस वहीं फरार महिला का पती घटना के 6 दिन बीच जाने के बाद अब वहां किसी अनहोनी के आसंका से भैवीत वह सहमा है उसके पती का कहना है कि उसकी साधी 2011 में हुई थी वहीं साधी के बाद सबको समानी चल रहा था ऐसे वे पतनी का लापता होने के पीछे कोई ना कोई साजिस है इधर इस्थानी पुलिस के लापरवाही की वज़े से फीडित परिवार सहीद गाउं भी आक्रोस में है विर्य रिपोर्ट आई पीयर